जय श्री राम गुरु जी।
जय श्री राम, जय श्री राम।
गुरु जी कुछ बाबा के भक्तों के क्वेश्चन है, तो मैं आपसे आशा करती हूँ कि आप सभी के क्वेश्चनों के जवाब अच्छे से दोगे। तो मैं एक हमारी भक्त है प्रियंका गुप्ता, उनका एक सवाल है कि balaji से हम क्या ला सकते हैं क्या नहीं।
देखिए, ये बहुत सारे भक्तों ने पहले भी सवाल किया था। चलिए प्रियंका जी, आपके कहने अनुसार मैं इसका आंसर देने जा रहा हूँ। बाबा के दरबार से आप कुछ भी ला सकते हैं, जो आपका मन करे लेके आओ, आपको वहाँ पे वहम नहीं करना। बाबा के दरबार में जिस प्रकार से एक बात सोच के देखिए, जिसको शुगर है, मैं एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, जिसको शुगर है अगर हम उसका टेस्ट कराएंगे तो शुगर उसमें होगी, निकलेगी, नेचुरल बात है। लेकिन जिसमें शुगर ही नहीं है उसमें निकलेगी कैसे? इसी प्रकार से भक्तों, जिसके अंदर संकट होगा, जिसके अंदर ओपरी पराई होगी, जिसके अंदर करी कराई होगी, तो वही बाबा के यहाँ पे पेशी खाता है, उसी के अंदर ही संकट निकलता है। जब आपके अंदर कुछ है ही नहीं तो फिर डरना काहे का? तो इसलिए आप कुछ भी ले सकते हैं, वहाँ किसी प्रकार का कोई भी वहम नहीं है। आप जिस प्रकार से जाएं, क्योंकि मेरे साथ लगभग 16 सालों से लोग जा रहे हैं, आज तक मैंने किसी को ये नहीं कहा कि तुम ये ना खरीदो। चाहे आप खिलौना खरीदना चाहते हैं खिलौना खरीदो, आप कोई भी चीज़ खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हो, क्योंकि वहाँ पे दुकानदार हैं। जो दुकानदार हैं वो वहाँ पे लोग रहते हैं, तो बस जब लोग रहते हैं तो वहाँ खरीदते भी हैं, वहाँ खाते भी हैं, वहाँ सब कुछ बिल्कुल वैसे ही है जैसे आम रूटीन होता है, बस फ़र्क इतना है वहाँ पे भोग लगते हैं। तो आशा है प्रियंका जी आपको ये प्रश्न का उत्तर समझ में आ गया होगा।
धन्यवाद गुरुजी। ये बाबा के अगले भक्त का क्वेश्चन है प्रशांत सदरानी का, कि balaji के दर्शन के बाद क्या हमें सफेद चीजों को अपनी जिंदगी से खाना छोड़ देना चाहिए या उनको खा लेना चाहिए? और जो हमारी स्पाइसी चीजें होती हैं, मतलब भोजन में आती हैं, जंक फूड वगैरह, क्या हमें उनको नहीं खाना चाहिए?
देखिए, जो भगत ने सवाल किया है, तो अभी उन्होंने जो सवाल किया है उस सवाल के अंदर उन्होंने पूछा कि क्या हमें सफ़ेद चीज़ें खानी चाहिए कि नहीं खानी चाहिए ज़िंदगी भर के लिए। भक्त, ऐसी बात नहीं है प्रशांत जी, आप सफ़ेद चीज़ खा सकते हैं, लेकिन अगर आपका ये कंडीशन ये है कि आप, आपके ऊपर संकट किस प्रकार का है, अगर आप संकट में हैं, पेशी में हैं, कष्ट में हैं, तो आप अपने घर में तो सफ़ेद चीज़ खा सकते हैं, पर किसी दूसरे की चीज़ें जो आपके घर में कोई लेके आता है, जब आप परहेज में होते हैं, तो आपको इन चीज़ों का थोड़े दिनों के लिए परहेज करना जरूरी है। लेकिन मेहंदीपुर से आप जब घर में जाते हैं, घर में जाने के बाद आप बाहर के लोगों की सफ़ेद चीज़ ना खाएं। अगर आपको कहीं खानी भी पड़ जाए तो थोड़ी सी सफ़ेद चीज़ ज़मीन पर डाल दें। अब अगला सवाल क्या था प्रशांत जी का?
क्या हमें तीनों देवताओं को ही अर्जी लगानी चाहिए?
प्रशांत जी, जैसे जिस प्रकार से आपने सवाल किया कि क्या हमें तीनों देवताओं को अर्जी लगानी चाहिए, देखिए अर्जी एक ही लगती है और उसका भोग तीनों देवताओं को लगता है। पहला भोग लगता है बाबा जी का, balaji महाराज का, दूसरा भोग लगता है भैरव बाबा का, तीसरा भोग लगता है प्रेतराज सरकार का। तीनों, तीनों देवताओं के भोग एक ही अर्जी में लगते हैं।
तो और वो देखिए, पहले अर्जी के जो थे वो दो लड्डू हम रखते थे और वो दो लड्डू हम हमारे परिवार के सदस्य ही खाते थे। उड़द चावल लड्डुओं का भोग लगता था तो वो सब वार करके हम पीछे डालते थे। तो वो अब बदल चुका है जब से हमारे नए महंत नरेशपुरी जी महाराज आए हैं, इन्होंने नए नियम को लागू किया। आप देखना चाहें तो एक वीडियो देख सकते हैं किस प्रकार से अर्जी लगती है। तो अगला सवाल क्या है?
अगला सवाल है प्रशांत जी का, क्या हमें इकतालीस दिन में मंगल शनि को ब्रह्मचार्य का पालन करना चाहिए?
देखिए, वैसे तो जो नियम है ना इसका, जिस प्रकार से आप मेहंदीपुर से आते हैं, अगर आप कंटिन्यू तिरतालीस दिन की जोत जला लें, अखंड कंटिन्यू तिरतालीस दिन के अखंड जोत जला लें और तिरतालीस दिन तक ब्रह्मचर्य का पालन करें तो आपके संकट एक ही झटके में खत्म हो सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या आती है कि तिरतालीस दिन तक का परहेज कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए पाँच दिन, ग्यारह दिन ऐसे करके भी आप अपनी किस्तों में तिरतालीस दिन तक का परहेज कर सकते हैं। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि आप जब भी कोई परहेज करें तो तिरतालीस दिन उसके पूरे होने चाहिए। आपने पाँच दिन किया तो पाँच दिन तक आप ब्रह्मचर्य का पालन करें, क्योंकि आप, आप जिस देवता की पूजा करते हैं उस देवता की शक्तियां आपके शरीर पर वास करने लग जाती हैं। और हनुमान जी एक ऐसे देवता हैं जो ब्रह्मचर्य हैं। तो आशा है कि आप ये बात समझ गए होंगे कि ब्रह्मचर्य का पालन करना बहुत जरूरी है।
प्रशांत जी का अगला सवाल है गुरुजी, क्या हमें अपनी विश को पूरा करने के लिए हमें हर साल ही मेहंदीपुर आना चाहिए और या इसका हमें संकल्प लेना चाहिए?
देखिए, एक बात बताइए, हम बाबा जी के पास क्यों जा रहे हैं? प्रशांत जी, एक सवाल है, हम बाबा जी के पास क्यों जा रहे हैं? हम बाबा जी के पास अपने दुख, दुख दर्द दूर करवाने जा रहे हैं, अपने कष्ट, अपने विश फुलफिल करने जा रहे हैं। और अगर हम बाबा जी से प्यार करते हैं तो पहले बार जो भी लोग जाते हैं वो दुख में जाते हैं। कहते हैं दुख में सिमरन सब करें, सुख में करे न कोई, जो सुख में सिमरन करे दुख काहे का होए। तो जब आपके पास सुख आने लग जाए ना, संकल्प लेने की जरूरत नहीं, बाबा से प्यार करो। संकल्प लेके नहीं, बाबा से आप प्यार करो। बाबा आपको इतने भोले बाबा हैं, balaji महाराज इतने भोले हैं, वो आपके एक एक विश को पूरी करेंगे। पूरे ग्रह कुंडली जितने प्रकार से भी आप दोष, दोष पीड़ित हैं सबका निवारण कर देते हैं। बस वो ये नहीं कहते कि आप मेरे यहाँ पे आते रहो। कलयुग के अंदर इतना मतलब हो चुका है कि बाबा की प्रचार करने की हमें बहुत ज़्यादा जरूरत है। तो ये तो हम अपने लिए करते हैं। तो आपका, आपका मन करे आपको जाना चाहिए, मन करे नहीं जाएं, लेकिन जब तक आप अच्छे ढंग से ठीक नहीं होते तब तक आप बाबा के प्यार से जाएं। देखिए, मेरे को सोलह साल हो गए तो मैं तो सुखी हूँ। सुखी होने के बाद मैं बाबा से क्यों जाता हूँ? प्यार की वजह से जाता हूँ। मुझे बाबा का कहते हैं सुख में सिमरन कर रहा हूँ मैं, तो सुख में सिमरन करते रहो। आप केवल उस टाइम पे सेवा करने के रूप से जाएं।
तो आशा है आपको ये मेरा सवाल का जो उत्तर है वो प्रशांत जी आपको समझ में आ गया होगा।
गुरुजी, इनका एक और भी सवाल है, क्या जब हम अखंड जोत जलाएं, पाँच, ग्यारह, इक्कीस जो भी दिन की जलाएं, तो क्या हमें जमीन पर ही सोना चाहिए?
देखिए, पहले जो ये नियम है ये पहले नियम है। पहले नियमों के अनुसार तो ज़मीन पर ही सोया जाता था, लेकिन अब उस वक्त में जो नियम थे वो हमारे गणेशपुर जी महाराज ने, किशोरपुर जी महाराज ने बनाए हुए थे। अब नियम बदल चुके हैं। अब अगर अर्जी लगाते हैं तो अब अखंड जोत जलाएं, पाँच दिन ग्यारह दिन जहाँ पे जोत जलती है वहाँ पे आप बाबा के चरणों में सोएंगे तो आपके कष्ट बहुत जल्दी से कट सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास कुछ ऐसी सुविधा नहीं है कि आप ज़मीन पर सोने के लिए कोई प्रॉब्लम लग रही है, कोई ऐसा लग रहा है, तो आप बेड पर सोएं, लेकिन बेड पर आप अकेले सोएं। जो एक दीवान या खाट जो भी जहाँ पे भी सोना चाहते हैं वहाँ अकेले सो सकते हैं, वहाँ ऐसा नहीं कि कोई आपके साथ सोए।
गुरुजी, एक और सवाल है बाबा के भक्तों का, क्या मंगलवार को अगर हम मेहंदीपुर जाते हैं तो हमें मंगलवार का व्रत रखना चाहिए?
देखिए, व्रत रखने से एक बात कही है, जिस भी भक्त ने सवाल किया है, बाबा जी नहीं कहते कि आप व्रत रखो। व्रत रखने के बाद आपको पूर्ण रूप से मन कर्म वचन ध्यान जो लावे, आपका मन नहीं भटकना चाहिए फिर, क्योंकि आप बाबा जी का जब आप बाबा जी की पूजा करते हैं, बाबा जी का बाबा जी की जब आप पाठ करते हैं तो उस वक्त आपके शरीर पर शक्तियों का आह्वान हो जाता है। तो आप उस टाइम बाबा जी के व्रत रख करके बाबा जी की शक्तियों को आमंत्रित करते हैं। तो आप ऐसे वक्त में अपने मन को, विचारों को शुद्ध करें तो व्रत रखें। अगर आपके मन और विचार शुद्ध नहीं है तो आपको व्रत नहीं रखना चाहिए। और आपकी इच्छा है, आपका मन करे तो आप व्रत रखें, आपकी अगर आपका मन नहीं कर रहा तो आप व्रत ना रखें।
गुरुजी, एक बाबा के भक्त हैं अर्जुन जाट, उनका सवाल है, क्या हमें भेंट, चोला, अर्जी तीनों कार्य एक साथ कर सकते हैं हम?
देखिए, जब साल में अर्जी एक बार लगती है, परिवार की, पूरे परिवार की अर्जी एक बार लगती है। जब आप पहली बार जाएं तो अर्जी जरूर लगाएं, पहली बार जाएं तो अर्जी जरूर लगाएं। उसके बाद आपका मन है आप चोला चढ़ा सकते हैं बाबा को, आपका मन है आप भेंट भी भेंट भी चढ़ा सकते हैं। तो ये तो दोनों तीनों भोग आप लगा सकते हैं। हैं जितने भक्तों ने अभी सवाल किए हैं आपके लिए एक वीडियो बोली थी कि मैं जल्दी आपके लिए वीडियो बनाऊंगा, तो आपके लिए मैंने वीडियो बनाई है। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगी। शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और बाबा के प्रचार में सहयोग करें। जयकारे वीर बजरंगी, हर हर महादेव, बोल सांचे दरबार की।
जय हो।